Hello friends, welcome to my gardening channel. आज मैं आपको button roses के बारे में हंड्रेड परसेंट जानकारी दूंगा। देखो मेरा button rose का छोटा सा पौधा जिसमें ऑलमोस्ट फिफ्टी जितने button rose आए थे, उसमें से थोड़े झड़ गए दो दिन में। और आप देखो ये बड़े से डाली में flowers ही flowers है, छोटे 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 इतने ब्यूटीफुल। ये पूरे flowers अभी लगभग दस बारह दिन हुए तो ये झड़ रहे हैं। इसे आपको निकाल के काटना कैसे बताऊंगा, लेकिन इस तरफ डाली पे देखो आप, लगभग थर्टी जितना कली आया है। <clears throat> Right, इसमें कुछ नहीं था, अभी कली आया है। यहाँ से पूरी अलग दाल है, राइट, और उसमें बर्ड्स ओपन भी होने लगे हैं। और ये जो सारे flowers है इस तरफ की डाली में, उसमें आपको काटना है सीजर से, रबिंग अल्कोहल लेके उससे लगा के, या फिर सैनिटाइज़र अपना हो वो भी। ये मिट्टी देखो आप, पूरा एकदम बढ़िया सा मिट्टी है, है ना, जिसको मैंने ट्वेंटी फाइव परसेंट चार आइटम लेके बनाया था इक्वल भाग में। हाँ, समान भागों में चार चीज़ लेनी है, वर्मी कंपोस्ट, मिट्टी, सैंड और कोकोपीट। तो चार चीज़ हो गई, मिट्टी, वर्मी कंपोस्ट, सैंड और कोकोपीट। ये समान भागों में लेके उसको डालना है। और हमेशा मैं स्क्रू ड्राइवर यूज़ करता हूँ, ऑलमोस्ट वन फीट का पतला सा स्क्रू ड्राइवर है, छोटे छोटे गमलों में भी आसानी से चल जाता है, है ना। जैसे इसमें चल रहा है, एकदम आसानी से चल रहा है। तो ये बड़े प्लांट्स में तो काम लगता ही है स्क्रू ड्राइवर, लेकिन छोटे छोटे में भी बहुत मज़ा आता है गुड़ाई करने का। आप देख सकते हो, क्योंकि मेरे पास बड़े इंस्ट्रूमेंट्स भी है, सारी टूल किट है गार्डनिंग की सालों से। लेकिन मैंने अभी अभी थोड़े टाइम से देखा है, दो तीन महीने से मुझे इससे बहुत मैं ट्राई किया, बहुत मज़ा आ रहा है। पुराना सा पड़ा था मेरे पास स्क्रू ड्राइवर, तो उससे स्टार्ट किया, फिर मैं बड़ा वाला पतला सा लेके आया। देखो इसमें अब बीच में जो कड़क सा पोर्शन है ना, वो थोड़ी रेड मिट्टी नर्सरी से आई थी, जो मैंने पूरी नहीं निकाली है, लेकिन क्योंकि थोड़ा ज़रूरी भी है उसके साथ की मिट्टी रहना। अच्छा, अभी ऐसी गुड़ाई कर देनी है आपको आसपास, अगर उसमें ये चाहिए तो। और मैं एक fertilizer जो डालूँगा उससे बहुत कली आएंगी। देखो ये बाजू में नॉर्मल गुलाब भी है, जिसके वीडियोस भी मैंने डाले हैं, बड़े फ्लावरिंग वाले शॉर्ट्स डाले हैं। यहाँ बाजू में इसमें भी कली आई है। ये छोटे छोटे पौधे हैं जो नर्सरी से मैं लाया था। देखो इसमें भी ऐसी मिट्टी है, ऐसी गुड़ाई हमेशा कर देनी चाहिए। पानी जिस दिन दिया उसी दिन जैसे ही पानी एब्जॉर्ब हो जाता है तुरंत ही गुड़ाई कर देनी है, ताकि नेक्स्ट टाइम आप पानी दो दूसरे दिन तीसरे दिन तब तक इसमें हमेशा होता रहे। और गुलाब को पानी हर रोज़ थोड़ा थोड़ा देना चाहिए, मॉइस्ट मिट्टी रहनी चाहिए, जैसे ये मिट्टी मॉइस्ट है, है ना, कीचड़ नहीं बनना चाहिए, मॉइस्ट मिट्टी। इसको भी काटने के लिए आपको मैंने बोला सीजर से जो जो गुलाब पक गए हैं, यानी ये देखो लाइट पिंक कलर का हो जाता है, और नीचे देखो स्क्रू ड्राइवर का हैंडल है उस तरफ एकदम डार्क पिंक है, तो लाइट पिंक यानी वो फेडेड हो गए, राइट। उसे काटने की ज़रूरत है, काट दो ताकि नई कलियाँ आए। पुराने फ्लावर्स रखोगे <clears throat> तो गुलाब <clears throat> अपने आप को एक मैसेज दे देता है, राइट, और ग्रोथ कम कर देता है। <clears throat> नया जो कली आना है वो नहीं आएगा, राइट। तो ये सारी जो कलियाँ आ रही हैं उसके रीज़न है एक फर्टिलाइज़र जो मैं अभी बताऊंगा आपको, राइट। ये देखो दो तीन बर्ड्स तो ओपन भी हो रहे हैं, राइट। मॉर्निंग सनलाइट से सारे फ़ायदे हैं। मॉर्निंग सनलाइट पे मैंने रिसर्च किया है क्यों ज़रूरी है फ्लावरिंग प्लांट्स में, उसका मैं एक वीडियो सेपरेटली रखने वाला हूँ एग्जाम्पल के साथ, यानी जो मेरे आ, क्या बोलते हैं एविडेंस जिसको कहते हैं, सबूत, उसके साथ मैं रखने वाला हूँ कि मैंने जो जो वीडियोस लिया है उसमें। देखो ये गुड़ाई जहाँ की है वहाँ मैं वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट जो भी आपके पास है, ये मेरे पास कंपोस्ट है क्योंकि वर्मी कंपोस्ट मेरा दो दिन पहले ही ख़त्म हो गया, अभी जाना है लेने नर्सरी। ये बहुत अच्छा कंपोस्ट फर्टिलाइज़र नर्सरी वाले ने दिया था, एटी रुपीज़ में फाइव के जी की बैग दी थी। ओके, तो इसको आपको आसपास डालना है। मैंने अभी डाला है दो दिन पहले ही, लेकिन आपको दिखाने के लिए थोड़ा डालूंगा। आपको इसमें हंड्रेड ग्राम डाल देना है, बड़ा गमला है बारह इंच का, तो इसमें हंड्रेड ग्राम आप डाल दीजिए आजू बाजू और उसको मिट्टी से कवर कर लीजिए और पानी दे दीजिए, रेगुलर वाटरिंग जिसको कहते हैं। और थोड़े डीएपी के दाने भी डाल दो इसके साथ, राइट। पाँच से दस दाने डीएपी के डाल दीजिए। डीएपी महीने में एक बार ही ऐसे अलग से देना हो तो दे सकते हो, राइट। तो डीएपी के दाने आप डाल दीजिए। और दूसरा एक खाद है मैंने जो बनाया है, इसका वीडियो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। ये खाद मैंने बनाया है, बहुत ही बढ़िया है, गुलाब के लिए ही नहीं सारे पौधों में देना है। ये बड़ा गमला है तो दो से तीन चम्मच देना है। वो वर्मी कंपोस्ट डीएपी डालने के बाद ट्वेंटी डेज़ के बाद आपको देना है इसको, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज़ के बाद देना है। खाद का तीन चार चम्मच देना है बड़े से गमले में, छोटा गमला है तो एक से दो चम्मच।
राइट। और उससे भी छोटा है फाइव इंच का तो एक चम्मच, तो इसको दे देना है। बहुत ही बढ़िया खाद है, इसका वीडियो भी मैंने बनाया है, राइट। डिस्क्रिप्शन में इसको थ्री डेज़ में बन जाता है। आप वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट लेके उसमें क्या डालना है लिक्विड उसमें वो सब बताया है। तो ये अगर आप डालोगे तो flowers और गुलाब की जड़ों को बहुत अच्छा न्यूट्रिशंस मिलेगा, जड़ें मजबूत होगी और डालियाँ भी नई नई फूटेगी और बहुत सारी कलियाँ आएंगी, राइट। देखो ये छोटा वाला है ना, उसमें एक चम्मच दे दो आप, बड़े वाले में दो तीन चम्मच। इससे गुलाब को सारा न्यूट्रिएंट्स, क्योंकि मोस्टली है ना लोगों, मैंने काफ़ी सारे फर्टिलाइज़र्स के वीडियोस पहले देखे थे जब मैं वीडियोस नहीं बनाता था, तो लोग इतना केमिकल फर्टिलाइज़र्स डालते हैं जिससे ऐसी कलियां फिर आती नहीं और अंदर वो वर्मी कंपोस्ट में ही बनाते, लेकिन दो सौ दो सौ ग्राम, सौ सौ ग्राम, राइट, इतना सारा केमिकल्स डाल के जो कॉमन गार्डनर है उनको फिर पता नहीं चलता कितना डोज कितने गमले में, राइट। और वो मैंने ये सब मैंने अप्लाई किया हुए मेथड्स है, मैं जो भी डिस्क्राइब करता हूँ मैं खुद रिसर्च करता हूँ, राइट। और मैं उसको यहाँ ऐसे डाल के मैंने चेक करके जब उसका रिज़ल्ट आता है फिर मैं वीडियो बनाता हूँ, राइट। तो मैंने काफ़ी एक आध साल तक सारे रिसर्च किए हैं और फिर मैंने चैनल अभी एक महीने पहले ही स्टार्ट किया है। तो अभी मैं सारा जो मेरे वहाँ पॉसिबल है वही मैं करता हूँ फ्रेंड्स। अच्छा, तो इसका देखो ये ग्रोथ बहुत ही बढ़िया आएगा। अच्छा, इसमें अगर मानो तो भी फ्लावरिंग नहीं आया तो क्या करना है, मानो चलो ये भी किया आपने तो भी फ्लावरिंग नहीं आया, तो फिर इसमें एक मैं लिंक डाल रहा हूँ नीचे डिस्क्रिप्शन में, एक सीवीड एक्सट्रैक्ट करके एक मिलता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का जिसको कहते हैं, राइट। देखो ये मिट्टी पूरी मॉइस्ट भी है, राइट। हमेशा मॉइस्ट रखता हूँ मैं, हर रोज़ मैं थोड़ा थोड़ा पानी देता हूँ, थोड़ा थोड़ा पानी, और कई बार पूरा नीचे तक आए ऐसा पानी दे देता हूँ वीक में एक बार। बाकी रोज़ थोड़ा पानी गुलाब को मॉइस्ट मिट्टी चाहिए, राइट। तो हर रोज़ पानी थोड़ा दो, धूप में रखो। तो वो जो सीवीड वाला एक्सट्रैक्ट है उसको थ्री एम एल एक लीटर में डाल के स्प्रे करना है। वो मैंने वीडियो उसका अलग से दिया है पूरा, मैं उसमें एक्सप्लेनेशन के साथ, ताकि कलियां आ जाएगी, सेवन टेन डेज़ में कलियां आना शुरू हो जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ फ्रेंड्स दो चीज़ का ध्यान रखना है। एक तो गुलाब में मिट्टी हमेशा मॉइस्ट रखे, राइट, उसको ड्राई मत रखे। ड्राई देखो उसके पास के गमले में आप देखोगे तो मिट्टी कैसा है, ड्राई है, उसके ऊपर वाले साइड में गमले में वाइट वाइट कलर का मिट्टी है, तो वो ड्राई है, राइट। और ड्राई में गुलाब को जो ग्रोथ है ना वो इतनी अच्छी नहीं होती। देखो मैंने बताया अभी उसके बाजू में, तो ऐसे नहीं करना है, इसको मॉइस्ट रखो और इसको पूरे दिन की धूप दो, है ना, कम से कम सिक्स टू एट आवर्स की। और दोपहर की बात, दोपहर से धूप मत दो, दोपहर का जो इंटेंस सनलाइट है ना गुलाब को पसंद नहीं है, तब वो उसको फिल्टर्ड लाइट मिलनी चाहिए, राइट। मैं क्या करता हूँ, मेरे वहाँ जो साइड में जगह है जहाँ बहुत धूप होती है वहाँ मैं रखता हूँ और थोड़ा-थोड़ा उसको गमले को खींच लेता हूँ, थोड़ा फिल्टर्ड वाली जगह, या फिर ऐसा जहाँ सुबह आती हो और शाम को कम हो जाती हो वैसी जगह पे आप रख सकते हो, तभी ये flowers बहुत अच्छी तरह ग्रो हो गए। क्योंकि सुबह की मॉर्निंग जो धूप है ना, क्यों ज़रूरी है, क्योंकि पूरा लगभग बारह घंटे की छाँव के बाद यानी अंधेरे के बाद देखो ये सूरज सुबह सुबह निकल रहा है। आज मानसून जैसा एनवायरनमेंट है, आज सुबह सुबह बारिश थोड़ा गिरा था चार पाँच बजे विंटर में। और देखो आज अट्ठाईस जनवरी है, तो अभी ये मिट्टी देखो पूरी सूखी है, राइट। अच्छा, अभी दूसरा है, इसको पूरा दिन का धूप छः से आठ घंटा मिल गया है, राइट। अभी उसको पानी नॉर्मल ही दो, न्यूट्रिशन पंद्रह बीस दिन में मैंने जो बोला है वैसे दो। अगर कलियाँ नहीं आई तो उसको स्प्रे करो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक my video. आपको अगर कोई कमेंट्स देने हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। और मैं नया हूँ फ्रेंड्स, ऑलमोस्ट एक महीना जैसा ही हुआ है, तो please subscribe my channel. I require your support. Okay, thanks for watching.